नमस्कार, मैं हूं नीरज बाली और आप देख रहे हैं DainikSavera टीवी। इस समय हम मौजूद हैं जिला कांगड़ा के फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में, जहां पर हम बातचीत करेंगे प्रदेश भाजपा युवा मोर्चा के सचिव Pankaj Sharma जी से। सर, सबसे पहले DainikSavera में आपका स्वागत
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
है। सर, एयरफोर्स से आप रिटायर हुए हैं और अब भाजपा में आप आए हैं, आपने कांग्रेस ज्वाइन क्यों नहीं की?
अ, हमारा परिवार पहले से ही भाजपा के साथ रहा है। पिताजी ने भी भारतीय जनता पार्टी के लिए काफ़ी काम किया है और वैचारिक, चाहे मैं भारतीय वायुसेना में था, लेकिन हिंदुत्व के ऊपर और बहुत से ऐसे भारतीय जनता पार्टी के मुद्दे हैं जिसकी वजह से हम वैचारिक मन से भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं।
सर, हिंदुत्व की आपने बात की है, हालांकि मैं इस पर बाद में आना चाहता था, लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी अ, सैनिकों की बात करती है, लेकिन एक तेज बहादुर का जो मसला इस समय चल रहा है, आपको नहीं लगता है कहीं ना कहीं उनके साथ थोड़ी ज़्यादती हो रही है?
मैं तो चाहे मैं भारतीय वायुसेना में रहा, तो अगर उस मुद्दे पे हम लोग आते हैं तो यहाँ तक मेरा मानना है कि बहुत से ऐसे माध्यम होते हैं व्यक्ति को अपने विचार रखने के, बहुत से ऐसे माध्यम हैं, चाहे वो भारतीय वायुसेना हो, चाहे वो भारतीय सेना हो, चाहे वो नेवी हो, उसमें बहुत से सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से हम अपने विचार रख सकते हैं। लेकिन उनका जो विचार था, जो तरीका था, वो सही नहीं था। बाकी शीर्ष नेतृत्व बैठा है और सेना में भी अभी सेना के जो अध्यक्ष आए हैं या रक्षा मंत्री हैं, वो काफ़ी परिपक्व हैं और इस चीज़ पे वो देख रहे हैं।
अगर गुरमेहर कौर की बात की जाए तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि यूनिवर्सिटीज़ में ये जो चीज़ें हैं ये नहीं होनी चाहिए, जिस तरह से उनको शरेआम धमकियां दिया दी जा रही हैं रेप को लेकर या मारने को लेकर?
सबसे पहले तो आपने अभी जैसे ये बात छेड़ी है तो मैं जेएनयू पे आता हूँ। जो व्यक्ति जेएनयू में शिक्षा ग्रहण करता है वो मात्र तीन सौ रुपया उसकी फ़ीस है और रहना और खाना जहाँ तक उसका मुफ्त है। खा हमारे देश का रहे हैं और गालियाँ भी हमारे देश को निकाल रहे हैं। जहाँ तक मेरा मानना है उनके ऊपर बिल्कुल सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। उनको ये शिक्षा का अधिकार नहीं देना चाहिए। जो हमारे देश में बहुत से ऐसे गरीब लोग बैठे हैं जो शिक्षा से महरूम हैं, उनको वहाँ पे उन यूनिवर्सिटियों में शिक्षा देनी चाहिए और इन लोगों के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चला के इनके देश से बाहर निकालना चाहिए इन लोगों को।
लेकिन सर, अगर हम बात करें, एक साल हो गया अभी तक आ, उनके ऊपर कुछ जो मामला है अदालत तक नहीं पहुंचा पाई है दिल्ली पुलिस, तो कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस की नाकामी देख रहे हैं आप?
बिल्कुल, दिल्ली पुलिस को जहाँ तक मेरा मानना है उनको जल्दी से जल्दी उनके ऊपर जो भी कार्रवाई करनी थी, क्योंकि ये देशद्रोह का मामला बनता है, उनको उनके ऊपर जो भी केस बनते थे वो बना के अभी तक कानून के दायरे में उनको लाके वहाँ पे भेजने चाहिए थे, उनके ऊपर कार्रवाई शुरू होनी चाहिए थी। अगर ये पिछले साल का प्रकरण आप देखें, एक साल पहले जो हुआ था, अगर उसके ऊपर समय रहते कार्रवाई हो गई होती तो ये जो 10-12 दिन पहले ये जो नया इन्होंने शुरुआत की है, इसके ऊपर बिल्कुल अंकुश लगना था। जी।
चलो हम बात करते हैं Himachal Pradesh की, चुनाव आने वाले हैं, लगभग पाँच सात महीनों का समय रह गया है, तो आप युवाओं को लेकर आपकी क्या रणनीति है?
युवाओं को लेकर रणनीति से पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि मेरा जहाँ तक मानना है कि युवाओं को आप किसी ना किसी माध्यम से व्यस्त रखिए, क्योंकि 68% के करीब जो जनसंख्या वो युवाओं की है देश में। तो मेरा मानना है कि उनको सबसे पहले तो नशे से दूर रखा जाए, चाहे वो खेल का माध्यम हो। तो मेरी रणनीति ये है, जहाँ तक मेरा मानना है कि भारतीय जनता पार्टी 101% सरकार बनाएगी इस बार Himachal Pradesh में, और हम लोग बच्चों को रोजगार के साथ साथ, शिक्षा के साथ साथ खेल कूद में भी उनकी रुचि बनी रहे, जिससे कि उनका जो मन है उसमें खेल कूद में और इन चीज़ों में रहे और नशे की तरफ ना जाएं।
पार्टी के साथ आपने युवाओं को जोड़ने की कुछ मुहिम चलाई है?
जी बिल्कुल, पार्टी के साथ युवाओं को जोड़ने के लिए भारतीय जनता युवा मोर्चा वन वोट टेन यूथ का कार्यक्रम हमारा प्रदेश में चल रहा है। हर बूथ पे हम लोग दस युवाओं को पार्टी के साथ जोड़ रहे हैं और उसका हमारा लगभग 75 परसेंट का जो कंप्लीट हो गया। और माननीय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी या शीर्ष नेतृत्व हमारा यहाँ पे एक बहुत बड़ा कार्यक्रम बहुत जल्दी हम लोग इसकी कंप्लीशन के बाद मनाएंगे, जिसमें नियर अबाउट पचहत्तर हज़ार के करीब युवाओं की संख्या उस कार्यक्रम में रहेगी।
अगर हम मौजूदा इस विधानसभा क्षेत्र की बात करें फतेहपुर की, तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर जो मौजूदा कांग्रेस के यहाँ पर विधायक हैं, क्या वो जनता को अपनी सेवाएं देने के लिए या प्रशासनिक तौर पर सब कुछ ठीक रखने के लिए सक्सेस हो पाए हैं?
नहीं, बिल्कुल, मैं हमारे वो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, मैं उनके ऊपर कोई कटाक्ष नहीं करूंगा, लेकिन मैं ये कहूंगा कि उनकी उम्र हो गई है, उनको युवाओं को मौका देना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी में वो लोग हैं, अच्छे अच्छे लोग हैं, वो चुनाव लड़ेंगे, जिसको भी पार्टी आदेश देगी वो चुनाव लड़ेगी और इस बार जीतेंगे। और आपने जो प्रश्न पूछा, मैं प्रश्न से दूसरी तरफ चला गया था, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे सुजान सिंह पठानिया जी वो मात्र थोड़े दिन के लिए घर में आते हैं और उनको पता ही नहीं होता कि मेरे फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में क्या हो रहा है। चाहे वो रैन का हॉस्पिटल देख लीजिए, 11 साल पहले वो पीएचसी से सीएचसी हुआ था, आज तक यहाँ पे दो डॉक्टर हैं। मेरे घर के बिल्कुल सामने किसान भवन है, जो मात्र चार पांच विधानसभा क्षेत्रों में एकमात्र जो किसान भवन है, उसको आप देख सकते हो, उसके दरवाजे, खिड़कियां, शीशे तक टूट चुके हैं। और आसपास चाहे वो पौंग डैम का क्षेत्र ले लीजिए, गवर्नमेंट पर अगर कोई ऐसी स्कीम बनाती जैसे मैनिफेस्टो में इन्होंने अपने में लिखा था कि हम लोग रोजगार के लिए पौंग डैम के क्षेत्र में कुछ ना कुछ करेंगे, शिकारे डालेंगे, बोटें डालेंगे, उसमें भी ये लोग नाकाम रहे। हमने मैंने पीछे एजिटेशन किया नीचे स्थाना बेल्ट, खटियाड़ बेल्ट में वहाँ पे पानी की समस्या थी तो इस दौरे से जो पहले का मुख्यमंत्री का दौरा था, पचहत्तर हज़ार रुपये सॉरी पचहत्तर लाख रुपए वो वहाँ पे डेवलपमेंट के लिए पानी की सप्लाई की पाइपों के दे गए थे, वो कार्यक्रम अभी उनका चला ही हुआ है, अभी इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। और काफ़ी समस्याएँ हैं, समस्याओं का अंबार है, चाहे सड़कें देख लीजिए, शिक्षा हमारे रहन में अभी जो जो माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी का दौरा था पिछला, उसके दौरे में उनका रहन में पॉलिटेक्निकल का, वुमेन पॉलिटेक्निकल का उद्घाटन था और एससी इलेक्ट्रिसिटी का ऑफिस का उद्घाटन था और एक दिन पहले जानबूझ के उन्होंने इस, इस यहाँ पे वो कैंसिल कर दिया गया। काफ़ी समस्याएं हैं, अगर मैं गिनाने बैठूंगा तो आपको दो तीन घंटे मेरे साथ बैठना पड़ेगा।
अच्छा, बात करें यहाँ विधानसभा क्षेत्र की तो क्या आप टिकट के कहीं ना कहीं दावेदारी रखते हैं?
दावेदारी बिल्कुल जनता ने हमारे साथ है, भारतीय जनता पार्टी के साथ दावेदार भी हम हैं। अगर पार्टी हमें बोलेगी चुनाव लड़ने के लिए तो हम बिल्कुल हंड्रेड वन परसेंट चुनाव लड़ेगी। अगर लड़ेंगे, अगर पार्टी कहेगी कि चुनाव नहीं लड़ना है, आप और कुछ कार्य करो, तो बिल्कुल हम पार्टी संगठन के साथ चले हुए हैं, जैसे दिशा निर्देश होंगे वैसे काम करेंगे।
यहाँ पर हमारी बलदेव ठाकुर जी से भी बातचीत हुई थी, वो भी टिकट के दावेदार हैं, तो कहीं ना कहीं तालमेल बनाकर चल पाएंगे। अगर उनको टिकट मिलती है तो आप, अगर आपको टिकट मिलती है तो वो?
बिल्कुल बिल्कुल, जिसको टिकट मिलेगी पंकज हैप्पी उसके बिल्कुल दो कदम आगे चलेगा और भारतीय जनता पार्टी को फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में पूरे दमखम के पार्टी की सीट निकालेंगे।
अ, इस समय हमारे साथ शर्मा जी, हमारे जो ब्यूरो हैं साहिल डडवाल, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं उनसे भी कहूँगा कि वो आपसे कुछ सवाल जवाब करें। साहिल जी, स्वागत है आपका।
जी पंकज जी, मैं तो सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा कि युवाओं को लेकर ऐसी कौन सी आप योजना जो है वो प्रदेश सरकार के सामने रखना चाहते हैं जिससे कि युवा जो है वो नशे की ओर ना जाए बल्कि रोजगार उन्मुखी बने, अपने पैसे कमाए, अपनी आर्थिकी को सुदृढ़ करे।
बिल्कुल आपका वाजिब सवाल है। मैं फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र की बात करता हूँ। हमारे क्षेत्र में पौंग डैम का बहुत बड़ा एरिया आता है। अगर सरकार की नीयत अच्छी हो, सरकार चाहे तो वहाँ पे डेवलपमेंट के लिए चाहे शिकार बोट वगैरह शिकारे डाले जाएं और लोगों को रोज़गार का, युवाओं को रोज़गार का मौका मिलेगा। और मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, हमारे यहाँ पे एक टेरेस औद्योगिक क्षेत्र है। जब कोई भी उद्योग लगता है तो सरकार के साथ एक एमओयू साइन होता है जिसके ऊपर लिखा होता है कि हिमा, हिमाचलियों को सत्तर परसेंट युवाओं को या किसी को भी रोज़गार देना है। लेकिन अगर आप उन फैक्ट्रियों में जाएंगे, वहाँ पे जाके देखेंगे तो उनकी संख्या दस, बीस या तीस परसेंट होगी और वो भी लेबरर में होंगे और पंद्रह से बीस हज़ार सैलरी के ऊपर उनसे सिग्नेचर करवाए जाते होंगे और सात से आठ हज़ार या छः हज़ार रुपये उनको सैलरी दी जाती होगी। तो अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ, युवाओं को भी आपके चैनल के माध्यम से मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हम लोग सबसे पहले तो जो एमओयू के ऊपर जो साइन किया हुआ है उसके ऊपर बिल्कुल देखेंगे कि क्या उसके ऊपर वो खरे उतर रहे हैं। और जो हमारा फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र का जो डैम का एरिया लगता है, वहाँ पे हम लोग शिकारे और बहुत से ऐसे प्रोजेक्ट हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के काफ़ी प्रोजेक्ट हैं। केंद्र में हमारी सरकार है, माननीय नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं। तो आपको, आपके चैनल के माध्यम से मैं युवाओं को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि रोजगार के अवसर निकालेंगे, बैठेंगे और उनके साथ भी चर्चाएं करेंगे और सब कुछ होगा फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में और पूरे हिमाचल में होगा।
सर, फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में हम आज सुबह से ही घूम रहे हैं। हमने यहाँ की सड़कों की हालत देखी है, हमने यहाँ के शैक्षणिक संस्थान देखे हैं। विकास, क्या आपको नहीं लगता कि इस विधानसभा क्षेत्र में कुछ थम सा गया है?
बिल्कुल आपसे सहमत हूँ। हमारे फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र में एकमात्र जो है सरकारी आईटीआई है, धमेटा में बढ़ती है, उसमें भी कुछ लिमिटेड ट्रेड्स हैं। और एक पॉलिटेक्निकल वुमन का जो रहन में आना था वो काफ़ी दिन से चर्चाओं में है कि आ रहा है, आ रहा है। शिलान्यास भी होना था, साफ सफाई भी हुई, पीडब्ल्यूडी की लेबर ने काफ़ी सफाई की, हम भी सोच रहे थे कि कुछ करेंगे ये, लेकिन एक दिन पहले वो कैंसिल कर दिया गया। कोई और शिक्षा का कोई अच्छा संस्थान नहीं है यहाँ पे। अच्छे अच्छे स्कूल हैं, वो लोगों की मेहनत से लोगों ने बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए खोले हैं। और रही सड़कों की बात, तो हमारे कृषि मंत्री जी के घर के आसपास और आपसे अनुरोध है कि आप स्थाना ज़रूर जाएं। उस थाना से बावन गेट वाला जो रास्ता है, जो वहाँ पे उनकी जगह है, वहाँ पे जाएं तो आपको पता लगेगा कि तीन से तीन तीन साढ़े तीन तीन फुट गहरे गड्ढे हैं वहाँ पे। तो जब वो अपने क्षेत्र के नहीं बनवा पा रहे, अपने घर के नहीं बनवा पा रहे, तो बाकी क्षेत्र का क्या करेंगे वो?
साहिल जी, जिस तरह से मैंने आपसे कई बार कई विधानसभाओं में सवाल किया है आम आदमी पार्टी को लेकर, तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखता है कि आम आदमी पार्टी यहाँ पर कुछ सक्रिय है?
जी बिल्कुल नहीं, क्योंकि आम आदमी पार्टी का एक प्रत्याशी पहले यहाँ से लोकसभा चुनाव लड़ चुका है और नतीजा ये रहा कि उनकी ज़मानत तक जब्त होगी, उनको मात्र तीन हज़ार के आसपास वोट मिले। तो मुझे नहीं लगता, मैंने पहले भी आपसे कहा था कि आम आदमी की पार्टी के पास प्रदेश में इस समय कोई ऐसा चेहरा नहीं है, कोई बड़ा चेहरा नहीं है जिसके दम पे वो चुनाव लड़े। अगर आम आदमी पार्टी लड़ना चाहती है तो उसको समय रहते यहाँ से कैंडिडेट ढूंढने होंगे, कैंडिडेट उसको कांग्रेस और भाजपा से ही ढूंढने पड़ेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इन चुनावों में कुछ खास असर कर पाएगी आम आदमी पार्टी।
आप जाएंगे आम आदमी पार्टी में?
नहीं, बिल्कुल नहीं, हम भारतीय जनता पार्टी के कर्मठ सिपाही हैं।
नहीं, जिस तरह से साहिल जी ने कहा कि आम आदमी पार्टी यहाँ पर कांग्रेस और बीजेपी से ही कैंडिडेट ढूंढ के लाएगी, तो आपको क्या लगता है कि ऐसा हो सकता है?
नहीं, बीजेपी से तो कोई नहीं जाने वाला जी, और कांग्रेस का पता नहीं वो क्या करेंगे।
मानकर चलते हैं अगर आम आदमी पार्टी की सरकार पंजाब में बनती है या उनको ज़्यादा जो सीट्स हैं वो मिलती हैं, तब आपको लगता है कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी हिमाचल में भी अपनी दस्तक दे सकती है?
नहीं, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता युवा मोर्चा, हमारे भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष विशाल चौहान जी हैं, जिस दिन से वो भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष बने हैं प्रदेश के, तो हम लोगों ने एक बहुत, मैंने पहले भी जैसे आपसे चर्चा की, वन बूथ टेन यूथ का कार्यक्रम, और हम लोग पचहत्तर हज़ार युवाओं को भारतीय जनता युवा मोर्चा से जोड़ेंगे। और आप देखिए, जब एक बूथ पे हमारा दस युवा कार्य करने कर रहे होंगे तो उनके आगे पाँच पाँच सात सात दोस्त होंगे, तो हमारी एक बहुत अच्छी मुहिम चलेगी। चाहे पंजाब में जैसे आप बता रहे हो कि अगर वो निकलेंगे थोड़ी बहुत सीटें निकाल के, लेकिन हिमाचल में बहुत मुश्किल है।
कोई और सवाल साहिल जी?
जी काफ़ी।
अ, मैं मैं चाहता हूं कि आप यहाँ की फतेहपुर की जो जनता है उनको जाते जाते अपना कोई संदेश दें।
मैं सबसे पहले तो फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र के युवाओं से जैसे पहले भी अनुरोध करता रहता हूं, फिर अनुरोध करता हूं कि अभी आप लोग हमारा बॉर्डर एरिया है, नशे से दूर रहें, खेल कूद के प्रति अपनी रुचि रखें, एग्ज़ाम पास आ रहे हैं, पढ़ाई कीजिए अच्छे से, अच्छे नंबर लीजिए। और बुजुर्गों, माताओं, बहनों से यही मैं प्रार्थना करता हूँ। एक तो हमारा हिंदू नव वर्ष आ रहा है, उसकी मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से बहुत बहुत उनको शुभकामनाएं और बधाई देता हूँ। और साथ में होली आ रही है, उस पर्व की भी, पावन पर्व की बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं बधाई देता हूँ।
तो ये थे पंकज जी जिन्होंने हमारे साथ बातचीत की है और इस विधानसभा क्षेत्र को लेकर कई मुद्दों पर अपनी बात रखी है। अगले किसी उम्मीदवार या अगले किसी टिकटार्थी के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक मुझे साहिल और मेरे कैमरामैन वरिंदर मेहरा को दे इजाज़त। नमस्कार।